आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
से क्वेश्चन दे रखा हमारे सामने। Let A is equal to A comma B and B is equal to C comma D where C is greater than A greater than 0 and D is greater than B greater than 0. Then point C on the x-axis such that AC plus BC is minimum. तो हम पहले इस पॉइंट को लोकेट करेंगे, दो पॉइंट दे रखा है। ए हमें ए हमें सी से छोटा दे रखा है, बी हमें डी से छोटा दे रखा है। माने यहाँ, मैंने यहाँ पे कोई कोई पॉइंट होगा ए है ना, सी कॉमा डी, और एक बी पॉइंट है जो ये, सॉरी ये ए होगा, ए कॉमा बी है ना, और एक बी पॉइंट होगा, बी पॉइंट होगा यहाँ पे जिसकी कोऑर्डिनेट होगी सी कॉमा डी। ये लाइन कुछ सी है, यहाँ मान लीजिए सी है, तो ये कुछ हमें निकालना है ए सी प्लस बी सी का minimum है ना। तो अब हम यहाँ पहले क्या करेंगे, ये बी का एक मिरर इमेज निकालेंगे यहाँ, जो भी यहाँ से परपेंडिकुलर पार होगा है ना, ये इसे हम इसे बी डैश दे दे रहे हैं, बी डैश है ना, और ये ए है। अब हमें ये पता है कि ये डिस्टेंस से हम इसे डी दे दे रहे हैं, बी डी और B D dash, B D और बी डी डैश बराबर होता है क्योंकि मिरर इमेज है। एक प्लेन मिरर के अब और इमेज लेते तो ऑब्जेक्ट की दूरी और उसकी इमेज की दूरी बराबर होती है मिरर से, तो यानी कि ये दूरी बराबर है, है ना। और हमें निकालना है ए सी प्लस बी सी का minimum है ना, इसका निकालना। अब हमें ये पता दे रखा है कि बी डी और डी बी बराबर है ना, तो यहाँ से हमें क्या दिख रहा है कि A C, A C plus B dash C, अब बी डी बराबर है, ये बराबर है। अब हमें ये दो ट्रायंगल दे रखा है, ठीक है। अब हमें, हम यहाँ से ये निकालेंगे कि बी डैश सी और बी सी भी बराबर होगा, तो triangle B C D is congruent to triangle B D C, B dash D C. कैसे हम बताते हैं, ये दो, ये, ये, ये वाला साइड कॉमन है, है ये 90 डिग्री है, है, और हमारा ये एंगल, ये, ये साइड और ये साइड बराबर है। तो आर एच एस रूल से क्या हो, हमारे पास आ रहा है कि आर एच एस रूल, ये, ये जो ट्रायंगल है कॉन्ग्रेंट है आर एच एस रूल से, तो यानी कि B C is equal to B dash C होगा, होगा। तो अब हमको क्या दिख रहा है कि ये जब अगर B C B dash C से बराबर है तो यानी कि A C plus B C निकाले या A C plus B dash C निकाले, दोनों बरा एक ही चीज़ है, मतलब कि इसका, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं बी डैश सी, ठीक है। अब हमें क्या दिख रहा है कि A C plus B dash C ये minimum कब होगा, जब ये STRAIGHT LINES आना आ जाए, मतलब कि ये पॉइंट जो है ये कोलिनियर हो जाए, है ना। तो हमें सिंपली क्या निकालना है, इसका कोऑर्डिनेट निकालना है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे एक 90 डिग्री निकालेंगे, ठीक है। ये 90 डिग्री हो गया और ये ट्रायंगल 90 डिग्री है, तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये सेम एंगल है ना, ठीक है, ये सेम एंगल, ये दोनों पैरेलल एंगल है। तो अब इसकी कोऑर्डिनेट अगर हम लिखें तो ए कॉमा ज़ीरो है, इसकी कोऑर्डिनेट है D comma zero, sorry C comma zero है। अब हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे, अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें इसके कोऑर्डिनेट चाहिए तो हम यहाँ सेक्शन फॉर्मूला निकलेगा। तो इस ट्रायंगल से ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ट्रायंगल से हम इसे, ये डी है ना तो इसे ई बोल देते हैं, तो triangle A E C is similar to triangle B D C. कैसे, ये एंगल और ये एंगल बराबर है, हाँ, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो एंगल एंगल से बराबर हो, सिमिलर हो गया। अब हमें पता है कोई भी दो एंगल सिमिलर है तो उसकी रेशियो, मतलब कि हमें यहाँ पे ई सी अपॉन सी डी की रेशियो मिल जाएगी, that is equal to A E upon B D, that is क्या है, ए बाई डी, ये रेशियो है। तो ये भी इसी रेशियो में बटेगी, ये भी इसी रेशियो में। अब हमें रेशियो मिल गया, अब हमें सी का कोऑर्डिनेट निकालना, सिंपली सेक्शन फॉर्मूला लिख-, निकला, निकल, लगाएंगे, ये इस ए इस टू डी के रेशियो में बट रहा है, ये पॉइंट है इसके अलॉन्ग बट रहा है, तो ए इंटू इसका ए इंटू डी, ठीक है, ए इंटू डी और ये ए ई है ना, ये सी, ये बी इस टू डी है ना, बी इस टू डी के रेशियो में बटेगा ना ही किसी, तो B into D, B into, B into इसकी कोऑर्डिनेट क्या है, सी, एक्स कोऑर्डिनेट निकालने के लिए D plus D into A by B plus D, और इसके एक्स कोऑर्डिनेट तो जीरो, वाई कोऑर्डिनेट तो जीरो है, तो यही इसका कोऑर्डिनेट है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।